नमस्कार, आप देख रहे हैं E24 और News24। मैं हूं नीतू कुमार और मैं आज बात करूंगी Mithun Chakraborty की। जी हां, Mithun Chakraborty जो कि 80 के दशक में Bollywood के सुपरस्टार थे। उन्होंने सैकड़ों फिल्मों में काम किया, बहुत सारी हिट फिल्में उनके खाते में हैं और लोग जो है उनको प्यार से डिस्को डांसर बुलाया करते थे। जी हाँ, उस एक दौर था उस समय जब Bollywood में बहुत ज़्यादा एक्टर्स जो है डांस नहीं कर, करते थे। मिथुन दा जो है डांस का एक नया तरीका लेकर आए, बिल्कुल अलग अंदाज में डांस करते थे और उनका वो स्टाइल जो है हिट हो गया। वो डिस्को डांसर कहलाएं और मतलब जो डिस्को डांस जो है वो बहुत अच्छे से कर लिया करते थे, जबकि बाकी एक्टर्स जो है इस मामले में काफ़ी पीछे थे। इसके अलावा Mithun Chakraborty की पर्सनालिटी भी बहुत अच्छी थी, भले ही वो सांवले थे लेकिन काफ़ी हैंडसम दिखते थे। और Bollywood में जो है फिल्मी करियर तो उनका अच्छा रहा ही, उनके साथ गॉसिप भी हमेशा लगा रहा, जिसकी वजह से Mithun Chakraborty जो है 80 के दशक के बहुत ही पॉपुलर एक्टर रहे। आपको बताएं कि Mithun Chakraborty ने बहुत तेज़ी से ऊंचाइयां छुई और 80 के दशक में जो है अमिताभ बच्चन जब Bollywood से कह सकते थे कि उस समय उनके करियर का ढलान चल रहा था, उस वक्त Mithun Chakraborty जो है Bollywood के लिए उगता हुआ सूरज थे। और Mithun Chakraborty ने जो है उस दौर की बहुत सारी हिट फिल्मों में काम की। डिस्को डांसर तो थी ही उनकी फिल्म, डांस डांस हिट रही, प्यार झुकता नहीं एक रोमांटिक फिल्म थी वो भी ज़बरदस्त हिट रही। श्रीदेवी के साथ जो है मिथुन ने बहुत सारी फिल्में की और ज़्यादातर फिल्में जो है उनकी हिट रही। तो Bollywood में 80 के दशक में उनका करियर जो है शानदार चल रहा था। 90 के दशक में भी मिथुन छाए रही, लेकिन उस दौर में जो है Bollywood में तीन खान आ गए थे, गोविंदा थे, अक्षय कुमार आ गए थे, अजय देवगन आ गए थे और उन तमाम एक्टर्स के बीच जो है कहीं ना कहीं मिथुन दा जो है पीछे रह गए। लेकिन 80 के दशक में जो है वो स्टार बने हुए थे। आपको एक कहानी बताएंगे कि जब Mithun Chakraborty स्टार बन गए थे या Bollywood में उनका परचम लहरा रहा था, उस वक्त आमतौर पर यह माना जाना चाहिए कि मिथुन जो है अंदर से बहुत खुश होते, लेकिन उस वक्त मिथुन जो है अंदर से बहुत दुखी रहते थे। इसकी वजह ये थी कि Mithun Chakraborty जो है बिल्कुल अकेले पड़ गए थे। ये बात उन्होंने खुद अपने एक इंटरव्यू में कहा। उन्होंने बताया कि जब वो Bollywood के नंबर वन स्टार बन गए तो Bollywood में उनके तमाम दोस्त तो उनके साथ नहीं थे, उनके कुछ निजी दोस्त भी जो थे वो भी उनसे दूरी बनाने लगे थे। लोगों के मन में ये बात आ गई थी कि अब तो मिथुन जो है स्टार बन गया है, वो हमसे बात क्यों करेगा। लोगों ने उनको फ़ोन करना बंद कर दिया, लोगों ने उनसे मिलना बंद कर दिया। मिथुन के साथ एक समय ऐसा हो गया था कि वो शूट पर जाते थे और अपने घर आते थे और उनका कोई दोस्त नहीं था Bollywood में। और वो वक्त जो था उनके लिए बड़ा तनाव वाला वक्त था, वो बहुत परेशान रहते थे क्योंकि अपना गम बांटने के लिए उनके पास उस समय कोई दोस्त नहीं था। लंबा समय जो है उन्होंने एक अकेलापन झेला Bollywood में कि वो जो है पार्टियों में नहीं जा पाते थे, बहुत उनके दोस्त नहीं बन पा रहे थे, बिल्कुल अकेले अकेले वो जो रह रहा करते थे। और उस वक्त को मिथुन याद करके अभी भी परेशान हो जाते कि करियर में तो उन्होंने बहुत ऊंचाइयां देखी, लेकिन जो उनके तमाम दोस्त थे, जो एक सामाजिक लाइफ थी, वो उनकी ऑलमोस्ट ख़त्म हो गई थी। और उस वक्त को याद करके जो है मिथुन अभी भी बहुत परेशान हो जाते हैं।
Mithun Chakraborty के ये सच है कि Bollywood में उस समय जैसे अनिल कपूर और जैकी श्रॉफ में बहुत अच्छी दोस्ती थी, बाकी एक्टर्स में भी आपस में सबकी बहुत बनती थी, लेकिन Mithun Chakraborty का कोई बहुत करीबी दोस्त नहीं था। इस वजह से थोड़े वो अकेले हो गए थे। वहीं उनके स्कूल कॉलेज के भी जो फ्रेंड्स थे वो उनको फ़ोन करने में झिझकते थे कि अब तो हमारा दोस्त मिथुन जो है स्टार बन गया, पता नहीं उसके पास हमारे लिए वक्त होना हो। तो ऐसे में मिथुन जो है सबसे कटते चले गए थे और वो एकदम अकेले पड़ गए थे और अकेले जो है शूटिंग पे जाते, शूटिंग से घर आते, अपना काम करते और लंबा समय जो है उन्होंने अकेलेपन में बिताया, जिसको जो है मिथुन की माने तो वो उनके निजी लाइफ की बात करें तो काफ़ी उससे परेशान रहे। ये बात अलग है कि वो जो एक टाइम था उनके फिल्मी करियर में बूम था, फिल्म पैसे कमा रहे थे, नाम कमा रहे थे, सब कुछ था उनके पास, लेकिन अपने दोस्त नहीं थे, उनकी लाइफ में अकेलापन था। तो इस बात को जो है मिथुन ने शेयर किया। मिथुन के साथ ऐसा नहीं कि Bollywood में सबका व्यवहार भी बहुत अच्छा रहा। एक बार मिथुन जो है फिरोज़ खान के पास गए थे काम मांगने और वहाँ पर जो है उनको कह दिया गया था कि ये एक्टर तो ब्लू कलर का दिखता है। वहीं एक बार राज कपूर से भी वो काम मांगने गए थे तो वहाँ पर उनको कहा गया था कि मेकअप करने के बाद आपका चेहरा बहुत अजीब लगेगा, क्योंकि मिथुन का रंग सांवला था। उस दौर में बहुत सी ऐसी एक्ट्रेसेस भी थी जो मिथुन के साथ काम करना नहीं चाहती थी, बहुत झिझकते हुए जो है वो मिथुन की फिल्म के लिए हाँ किया करती थी। ये तमाम बातें हैं जो मिथुन को अब बहुत सालती रहीं। उनके मुंह पे कई बार कह दिया गया कि आप बहुत सांवले हैं, आपको हम बतौर हीरो नहीं ले सकते, लेकिन इन तमाम फिल्मी पंडितों की बात को मिथुन ने झुठलाया। उनको जब फिल्में मिली तो उन्होंने अपने आप को साबित किया। उन्होंने कहा कि वो अच्छी एक्टिंग के साथ साथ जो है स्क्रीन पे अच्छे दिख भी सकते हैं और इसमें कोई शक नहीं कि 80 के दशक में लड़कियां जो है मिथुन की दीवानी हुआ करती थी। उसी सांवले मिथुन की दीवानी हुआ करती थी जिनको जो है Bollywood के बहुत सारे एक्टर्स ने जो है ठुकरा दिया था। ये कहा था कि आपका चेहरा जो है फिल्मी पर्दे पर ब्लू रंग का दिखेगा। किसी ने कहा जब आपका, आपके ऊपर मेकअप किया जाएगा तो आप अजीब दिखेंगे। तो इन तमाम बातों को मिथुन ने झुठलाया और Bollywood के नंबर वन स्टार वो 80 के दशक में बने।